आज की इस वीडियो में हम दिखाने वालें कि आपके अधार कार में कौन सा मबाइल नंबर लिंक है या फिर अगर आपको ये नहीं मालूम है कि आपके अधार कार में मबाइल नंबर लिंक है या नहीं है और दोस्तों अगर आपका मबाइल नंबर लिंक है तो कौन सा मबाइ दोस्तो कैसे आपको चेक करना है तो उसके लिए आपको माई अधार के पोटल पर आजाना है इस पोटल का link हमने वीडियो के description में दिया वा है जैसे आप किलिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस परकार का इंटरफेश दिखाए देगा जिसमें दोस्तों यहाँ पर आपको काफी सारे options देखने को मिल जाते हैं तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि थोड़ा से नीचे scroll करना है तो यहाँ पर एक option मिलेगा check अधार validity का option तो आपको क्या करना है कि इसी वाले option में click कर देना है click करते ही दोस्तों अब यहाँ पर आपको आधार number type करना है यानि जिसका भी आप आधार काड check करना चाहते है कि उसके आधार काड में mobile number link है या नहीं है और अगर link है तो कौन सा mobile number link है तो उसका आधार number यहाँ पर आपको type कर देना है उसकी बाद यहाँ से capture code मिलेगा तो जिस परकार से capture code होता है उसी तरीके से यहाँ पर आपको type कर देना है यहाँ आपको proceed वाले option में click कर देना है proceed पर click करते ही दूस्तों आपके सामने कुछ इस परकार का interface आज आएगा जिसमें यहाँ पर आपका सबसे पर आधार number शो होगा आपका आधार कार में कितना age हो रहा है वो age देखने को मिलेगा उसकी बाद यहाँ से आपका gender मिलेगा उसकी बाद estate मिलेगा और सबसे नीचे आपको देखने को मिल जागा mobile यानि कि दुस्तों यहाँ पर आपका जो भी mobile number लिंक होता है उसका last three digit number शो होगा जैसे कि हमारा तीन number last का सो हो रहा है लेकिन दुस्तों अगर आपका आधार कार में mobile number लिंक नहीं होता है यहाँ पर आपका तो उमीद करते हैं कि दोस्तों वीडियो काफी पसंदा अगर पसंदा तो लाइक कर दीजेगा चनल को सब्सक्राइब ने किए तो सब्सक्राइब भी कर लिजेगा